हेलो फ्रेंड गुड मॉनिंग आप सब को इस नय ब्लॉक में वेलकम हैं दोस्तो मैं आप सब के लिए लाया हूँ टाटा नेक्स ओन इवी कार जो की चार्जिंग से चलती है और इसके बेश्ट फीचर मैं आपको बत के बेश्ट फीचर में से दोस्तो ये चार्जिंग से चल के बारे में दो फॉग लेम मिल जाते हैं और दोस्तो टेल लाइट मिल जाता है है लाइट मिल जाता है और साइड में आपको इंडिकेटर लाइट मिल जाता है और यह ब्लू कलर में हैं बहुत यह अच्छा कलर है इसकी स्पेस के बारे में आप सबसे बात करते हैं जो कि कहीं भी किसी भी रास्ते पर आप ट्रैबल कर सकते हैं आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है और इसके टायर जो हैं बहुत ही अच्छे टायर हैं जो कि आपको फ्यूचर में कमाल का रिस्पॉंस देगी और पहली बात यह दोस्तों इस कार से आपको पैसा भी बचेगा और फ्यूल भी बचेगा और भविस के लिए बहुत ही अच्छा इस देश के लिए बहुत ही अच्छा यह कार बनाई गए टाटा नेक्सॉन इवी कार जो की बहुत ही बेस्ट कार है आईए दोस्तों हम देखते हैं इसके बैक फ्यूचर के बारे में बैक में आपको टाटा ने दोस्तो और इसके हम future के बारे में बात करते हैं। देखिए दोस्तो इसमें fast charging है। आपको एक बार फूल charging करने में मात्र आधा गंटा से कम समय लगेगा। ये चार्ज हो जाएगी गाडी। कहीं भी आप चार्ज कर सकते हैं। रास्ते में जा रहे हैं। तो टाटा मोटर की अगर showroom है तो वहाँ पे आप चार्ज कर सकते हैं कोई पैसा नहीं लगने वाला है दोस्तो आए दोस्तो इसके अंदर के model के बारे में बताते हैं इसमें दो air बैग मिल जाते हैं दोस्तो और एक आपको touch screen डिस और इसके steering पे आपको control पूरे control मिल जाते हैं दोस्तो ये back camera आप के screen पे दिखाएगा दोस्तो आपको जो कि back करने में कोई problem नहीं होगी आप easy way back पार्क कर सकते हैं यहां पे दोस्तो AC control मिल जाते हैं दोस्तो आप यहां से AC का controlling पूरा कर सकते हैं दोस्तो आई दोस्तो आगे चलते हैं दोस्तो जो कि आपको यहां एक screen touch screen मिल जाता आप call YouTube य आप gear shift कर सकते हैं दोस्तो Newton कर सकते हैं ट्राइब कर सकते हैं reverse कर सकते हैं दोस्तो और गियर ना होने के कारण यहां पर काफी space है दोस्तो दो' एयर वैग मिल जाते हैं दोस्तो यह गाड़ी का इंजन देखिए दोस्तों कमाल का इंजन है और ये फीलिंग ये चार्जिंग चार्जिंग प्लक है दोस्तों कैसे आप चार्ज करेंगे इसमें फाइब लोग आराम से ट्रैबल कर सकते हैं दोस्तों और दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें सन दोस्तों इसमें सन ग बैठा सकते हैं ट्रैवल कर सकते हैं आपको कोई दिक्कत नहीं आने मैं बेश्ट बात यह बताओं दोस्तों एक बार चार्जिंग में 312 किलोमेटर तक आप ट्रैवल कर सकते हैं दोस्तों आप इजी वे इसका पीकप एक कचप का पीकप है दोस्तों कहीं भी यह पीकप के माम मामले में या A.C. के मामले में ये कहीं इसका A.C. अच्छा ना चले सब कुछ बेश्ट है दोस्तो इसका मतलब बहुत गूड़ है दोस्तो यह है इसका A.C. दोस्तों देखिए घजब का एसी भी दिया हुआ कूलिंग बढ़िया कूलिंग करेगा कोई प्रॉब्लम और इस कार की सोरूम प्राइस 14 लाग से 15 लाग के बीच में होनी वाली है दोस्तों आप लेना चाहते हैं तो सोरूम पे जाकर इस गाड़ी के बारे में और भी जानका यहां ले सकते हैं कि आपको कैस लेना है कि आपको फाइनेंस कराना है उसके बारे में कंपनी आपको डिटेल बताएगी दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो इंड करता हूं दोस्तों उमीद होगा कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो लाइक और स आटा, see you.